अब अस्लम स्लाम अलेकम दोस्तों जॉली अजीम हमाजीर है है फिर एक नही वीडियो के साथ दोस्तों मैंग लिए मेंगो की मुख्ली किसिम की रेशीपिज लेकर नहीं तो दोस्तों आज मैंधेटिक आपके लिए जो मेंगो मिल्क शेक बनाना आपको सब्सक्राओंगा आम जो दूद वाला शेक होता है मेंगो के साथ तो दोस्तों से बनाना चुरू करते हैं बहुत सिंपल और असान इंग्रेडिनियर्स तरीके से आपको बता रहा हूं दोस्तों मैंने दोस्तों मेरी लेटर दूद लिये और यह फुल चेल्ड है ठंडा और अगर आपने इससे ज्यादा ठंडा यह नहीं पीने मेलग शेक तो आप इसमें तीन चार के करीब ऐस क्यूब डाल सकते हैं यह मैंने वन टेबल स्पून भरके चीनी लिए अगर आपको चीनी ज्यादा पसान है तो आप दो चमच टाल दें खाने वाले और एक मैंने चोटे साइस का मेंगो लेके से चोटे-चोटे क्यूब्स में काट लिया है और हम इसे ब्लेंडर में बनाएंगे हम दो मिनट पर इसे शेक करेंगे अच्छे तरीके से सबसे पहले 200 मिली लिटर इसको फुल फैट मिल्क वाला दूप टाल दें आइस कोल्ड है मैंने रेफ्रिजेट उपर गया था फिर उसे मैंने मेल्ट किया है तो आइस कोल्ड हो गया है वन टेबर सुभर के चीनी और एक छोटा आम जो मैंने काटकर रखा है वो डाल देते ह दोस्तों इसे 2 मिनद के लिए अच्छे तरीके से ब्लेंड करता हूं अच्छे तरीके से दो मिनद कर लिए वक्फए वक्फए के साथ से ब्लेंड कर लिए है देखते हैं से कि देखें दूस्तों कितना करीमी बने चले मैं इसे घ्लास में डालके डेकुरेट करके पिबर आपको दिखाता हूं अधिनिया नहीं जी दूस्त हमारा मज़ेदार असान सी रस्पी मेंगो मिलक शेक तियार आपका मिलक शेक तियार है ये पाकिस्टान इंडिया में बहुत शोङ सब्या जाता इसके बहुत सारे पाया फैते यह दूट को ताकत देता है दिल को ताकत देता है आपके डिश्चन प्रॉब्लम्स जितनी है उसे दूर करते हैं गर्णुसरा घरम होता है तो थोड़ा से बैलेंस हो मैं जाते है तो आप इससे जूब रही कि और आपको मेरी रेस्पी पसंद आगी है में रेसं वीडियो को करें कॉमेंट करें शेप कीजिएगा और मेरा दूसरा चैनल ग्राफिक्स और आर्ट का कलर क्राउड के नाम से सब्सक्राइब करने तो मेरे दोने चैनल को अच्छे तरीके से आप जो बैल आइकोन इसे जुड़ क्लिक कीजिएगा ताकि आपको लेटस अफडेट्स भी देख रहा होगा तो मेरे आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा ओके जी अलाफिस टेक केर अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो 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 कर दो